आज स्कूल में डॉक्टर आई थी। विद्यालय में बच्चों के साथ साथ माता पिता को भी बुलाया गया था। सभी बच्चे स्वास्थ्य की जाँच हो रही थी। बच्चों को बारी बारी से जाँच करते हुए डॉक्टर कुछ स्वास्थ्य संबंधी बातें बता रही थी। समय से खाना खाकर सो जाया करें और बताया खाने से पहले साबुन से हाथ धोया करें, दूषित जल न पिया करें, सुबह सुबह टहलने जाया करें, योगाभ्यास करो और नित्य स्नान करो। सुमित ने कहा, इनकी बातें कौन सुने? मतलब एक लड़का था जिसका नाम था सुमित, उन्होंने कहा इनकी बातें कौन सुने। कुछ देर पश्चात समूह में बैठी मीता ने डॉक्टर से पूछा। मीता एक जो है बच्चे की माँ थी, उन्होंने डॉक्टर से पूछा, डॉक्टर जी ऐसी कोई दवा बताइए जिससे मेरी बेटी शिवानी मोटी हो जाए। डॉक्टर अचंभित रह गई, चकित रह गई डॉक्टर। फिर उन्होंने सभी बच्चों से एक साथ पूछा, क्या मोटा होना ही स्वस्थ होना है? मतलब डॉक्टर ने बच्चों से पूछा कि मोटा होना ही स्वस्थ होना है। बच्चों में चुप्पी छा गई। अक्सर बच्चे अगर कोई चीज़ नहीं जानते हैं तो जो है चुप हो जाते हैं। कुछ देर बाद एक कोने से आवाज़ आई, और क्या? कोई बच्चा था वो बोला, और क्या, मोटा ही होना ही तो स्वस्थ होना है। कुछ और बच्चों ने हाँ में हाँ मिलाई। किसी ने कहा तेज दौड़ना स्वस्थ होना है, किसी ने बताया खेलना। ठीक है। डॉक्टर ने कहा लेकिन स्वस्थ होने के लिए मोटा होना आवश्यक नहीं है। डॉक्टर उन लोग बच्चों को समझाई कि स्वस्थ होना मोटा, स्वस्थ होने के लिए मोटा होना आवश्यक नहीं है। फिर हम कैसे जाने कि हम स्वस्थ हैं? फिर हम जो है कैसे जाने कि हम स्वस्थ हैं? कई बच्चे एक साथ, कई बच्चों ने एक साथ पूछा। डॉक्टर ने कहा, डॉक्टर ने क्या कहा, स्वस्थ होने की जो है उन्होंने क्या बातें बताई। डॉक्टर ने कहा कि यदि तुम्हें कोई रोग नहीं है, यदि आपको कोई रोग नहीं है और लंबाई के अनुपात में तुम्हारा वजन सही है, मतलब एक मानक है लंबाई कितनी होनी चाहिए, वजन कितना होना चाहिए, उसके अनुसार तुम्हारा वजन सही है लंबाई के अनुसार, और आप अपने कार्य जो भी कार्य हैं आप बिना थके हुए कर सकते हो तो तुम स्वस्थ हो। तो और विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार शारीरिक, मानसिक, सामाजिक यानी शरीर से, दिमाग से, ठीक है, और सामाजिक एवं संवेगात्मक रूप से विकार रहित व्यक्ति को स्वस्थ व्यक्ति माना गया है।